एक ही और ब्रह्म कमल की कटिंग लेके आई हूं इसको भी लगाऊंगी इन्नी दिनों आराम से हो जाती है इसके तोपत्थे में से ही पौधा तयार हो जाता है लगा के पिर दिखाती हूं यह ब्रहह म कमल की कटिंग में ने 15 दिन पहले लगा थी अब मैंने इस को खाट के तिखाती हूं किरेश यह फ़ोट गई है यह फाद अ इसमें तनी जड़ फूट गई हैं यह पुदा ब्रहह म कमल की कटिंग बारिस अगर्मियों में ही लगा जाती है मैं 6 महीने पेहले लगाया था för एक पत्ता लगाया था अब उसमें इतने पत्तो निखा गई हैं एक मत्ते से मैं किषा अब मैं इसको भी निकाल के दिखाती हूं के छह महीने में इसकी कितनी जड़े लेétais यह जड़े नीचे तक पहुँच गई हैं थोड़ा उखाडने में टाइम लगेगा कटिंग से जो पत्ता लगाया था वो यह वाला पत्ता है इससे यह जड़ फूटके और यह इतना बड़ा पोधा बन गया है अमें इसे दुवारा से उसी में लगा दीती हूं इसकी जड़े मरती नहीं है सूपती नहीं इस विए से मैंने यह निकालके दिखाया है निपदे की जड़े निकालके पौधा सूप ही जाता है यह ब्रह्मकमल की जो हम कटिंग लगाते हैं उसके पत्तों में से ही पौधे तयार होते हैं जैसे यह निकल रहे है यह पत्ते में से यहां से दूसरा पत्ता निकल रहा है यह हर कटिंग पर हर मोड पर यह पत्ता निकलता है इस तरह से यहीं से यह पौधा बनके तयार हो जात है इसमें ज्चाद की भी जरूत नहीं पड़ती है और में में जाता है, यह अच्छ alltid होगर जमीन में तो बिलकुल अप्ट की मैं ने इस पोदें को वही वही शिफ्ट कर दिया है